टाइप वन। कभी भी ऐसे नंबर को मल्टीप्लाई करना हो 38 और टाइप वन, हर किसी का अपने स्पेसिफिक स्पेसिफिक रूल है। अगर इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने पर क्या होगा आपके पास में, अगर आप देखें तो इसका आंसर है 12 और 16। तो आप जो है बहुत क्विकली आप रिस्पॉन्स कर सकते हैं। अब ये कैसे हुआ इसको जरा समझ लीजिए। अब आप देखिएगा, कंडीशन पहले समझिएगा फिर सवाल पर हम आएंगे। कंडीशन क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास में जो यूनिट डिजिट है उसका सम क्या होना चाहिए? टेन होना चाहिए, दस होना चाहिए, तभी होगा, अदरवाइज ये तरीका नहीं लगेगा जो बताने वाला हूं मैं। तो यूनिट डिजिट का सम क्या होना चाहिए? टेन होना चाहिए ऑलवेज। ऐसा सवाल आपके सामने मिल जाए तो फिर तो आपके कैलकुलेशन में लॉटरी लग गई मान लीजिए, और उसके पहले वाले जो नंबर है उसके डिजिट सेम होने चाहिए, तब आप काम कर सकते हो। क्लियर है? तब आप किस तरीके से काम करेंगे वो देख लो। ये समझ में आया? कंडीशन, दो कंडीशन है, यूनिट डिजिट का सम टेन होना चाहिए और आगे वाले डिजिट, डिजिट्स सेम होने चाहिए। तो आप देखेंगे तीन से अगली संख्या कौन सी है? चार, तो तीन इंटू चार बारह और आठ दूनी सोलह, तो ये इसका आंसर है। मेरी बात समझे? क्लियर है? जैसे एग्जांपल लें, क्या कंडीशन फुलफिल हो रही है? हो रही है। तो क्या करोगे, छह से अगली संख्या कौन सी होती है? तो सात छह बयालीस और सात तिया, समझे? कोई डाउट जी? कोई डाउट है तो पूछ लो। क्लियर है? और एग्जाम।